Hello everyone, welcome to abhipedia powered by Abhimanyu IAS। और आज की क्लास के अंदर हम डिस्कस करेंगे previous year questions based on bar graph. Yes, जो आपके पास में ssc mts के अंदर, ssc mts के अंदर प्रीवियस ईयर के अंदर जो Bar Graph पे बेस्ड क्वेश्चंस थे वो मैं डिस्कस करने वाली हूँ। इंपॉर्टेंट क्लास है क्योंकि हर बार एग्जाम के अंदर, अ, जो डाटा इंटरप्रिटेशन है उस पर बेस्ड क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो कभी Bar Graph है, तो कभी पाई चार्ट है, तो कभी डाटा टेबल है। तो डाटा इंटरप्रिटेशन की सारी क्लासेस इंपॉर्टेंट है। तो अब देखिए कैसे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए थे। तो सबसे पहले क्वेश्चन है स्क्रीन पे, सबसे पहला जो क्वेश्चन है जो कि सेकेंड अगस्त के अंदर 2019 में जो पेपर हुआ था उसकी थर्ड शिफ्ट के अंदर आया हुआ था। यस, फर्स्ट शिफ्ट में बेटा डाटा टेबल आई हुई थी, फर्स्ट शिफ्ट के अंदर डाटा टेबल आई हुई थी, सेकंड में भी डाटा टेबल आई थी, थर्ड शिफ्ट के अंदर Bar Graph आया था। डाटा टेबल मैं आप लोगों के साथ ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। अगर चेक करना है तो आप ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रही है, इसके ज्वाइन कर सकते हो। तो वहाँ पे आपको सभी जो भी अभी तक लेक्चर हुए हैं प्रीवियस ईयर के सारे के सारे विद PDF मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, लिंक अवेलेबल है सबसे पहले तो आप जब वो लिंक पे जाते हो तो वहाँ से आप इसको ज्वाइन कर सकते हो विद 100% डिस्काउंट। ओके, तो इसके अंदर आपके जितने भी प्रीवियस लेक्चर्स हुए हैं वो सारे के सारे आपको मिल जाएंगे विद PDF. ओके, तो चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या कह रहे हैं, the bar graph given below represent marks out of 100। ये जो शो हो रहे हैं क्या हो रहा है, मार्क्स शो हो रहे हैं बेटा, ठीक है। और 10 बाई 10 स्टूडेंट्स, 10 स्टूडेंट है, स्टूडेंट S1, S2, S3, S10 तक। The average marks obtained by S3 and S5 is what percent less than the marks obtained by S9? ये आपका क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है कि S3 के जितने नंबर आए और S5 के जितने नंबर आए उन दोनों की एवरेज मार्क्स वो S9 से कितने कम है। तो अगर इस तरह से जाए तो पहले सबसे पहला जो काम होता है वो होता है कि डाटा पिक करना। डाटा पिक करना, जो आपके क्वेश्चन में डाटा पूछा गया, जिसके बारे में डिटेल पूछी गई, उस डाटा को उठाना है। अब इसने कहा बेटा S3 और S5, तो अगर मैं S3 देखूं तो S3 के अंदर देखो कितना है, S3 के मार्क्स कितने आए, 87 मार्क्स आए हैं, ठीक है। अगर हम देखें S5 तो S5 के मार्क्स कितने आए हैं, S5 के 99 मार्क्स आए हैं। तो S3 और S5 की अगर मैं एवरेज की बात करूं तो एवरेज कितनी हो जाएगी, दोनों को ऐड करके 2 से डिवाइड कर देंगे, कितना हो गया, 9 और 8, 9 और 7 16, 9 और 8 17 और 1 18 बटा 2, कितना आ गया आपके पास, 93 आ गया। हाँ जी देखिए क्लियर है। अब किसके साथ कंपेयर करना है हमने, S9 के साथ में कंपेयर करना है। अगर हम S9 को देखते हैं तो S9 के कितने आए, पूरे 100 आए हैं। कितने आए हैं, 100 मार्क्स आए हैं।
वो कह रहा है कि कितने परसेंट लेस है, तो अब ये यहाँ से देखो कि कितना लेस है, सेवन लेस है, और सौ में से सेवन लेस होना मतलब कि सेवन परसेंट लेस है, तो क्या आंसर आ जाएगा आपके पास सेवन परसेंट। देखो ना लेस की अगर मैं बात करूं तो लेस कितना है बेटा, हंड्रेड में से नाइन्टी सेवन, नाइन्टी थ्री को माइनस किया सेवन। परसेंटेज में फाइंड आउट करना है, किससे कंपेयर कर रहे हैं हम, एस नाइन के साथ में। एस नाइन बाई डिफॉल्ट यहाँ पे हंड्रेड आ रहा है, तो जब भी वैल्यू हंड्रेड आती है तो उतना ही परसेंट होता है। क्यों? क्योंकि हंड्रेड से डिवाइड करके हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो कैंसिल आउट हो जाएगा। ओके, कितना आ गया आपके पास, सेवन परसेंट। हाँ जी बताओ, कोई इसके अंदर डाउट? क्लियर? चलो ठीक है, फिर नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ जी सेम शिफ्ट का क्वेश्चन है, तीन चार क्वेश्चन आए हुए थे इसके अंदर एग्जाम में। तो देखो क्या है, what is the average of the marks obtained by all the students. सभी के एवरेज कितनी है, तो एवरेज कैसे निकालते हैं हम, एवरेज कैसे निकालते हैं, टोटल जितना भी सम आएगा, ठीक है, divided by number of students. आप करिए जल्दी जल्दी, टोटल करेंगे सभी, सभी टोटल करेंगे जल्दी जल्दी से, टोटल करिए कितना आ गया आपके पास में, ये हो गया नाइन से अगर हम देखते हैं तो one five six, six and six twelve, nineteen, nineteen and nine this is eighteen, eighteen and four twenty four, twenty four plus seven, twenty four plus seven हो गया आपके पास में thirty one, thirty one and eight हो गया बेटा थर्टी नाइन एंड फोर्टी वन। एक बार दोबारा से चेक करो, इतना ही बनेगा। हाँ ये हो गया, देखो दोबारा से देखते हैं, one five six, six and six twelve, twelve and seven nineteen, nineteen and nine ninety twenty eight, twenty eight plus four thirty two, thirty two plus seven, thirty two plus seven thirty nine, thirty nine and ten forty nine, nine आएगा बेटा, फोर्टी नाइन, फोर कैरी आ गया आपके पास में, ठीक है। आगे देखो ये हो गया nineteen, nineteen plus eight, nineteen plus eight twenty seven, twenty six बनेगा, ठीक है। Twenty six, twenty six plus eight thirty four, thirty four plus nine plus nine और ये बेटा फोर आपके पास में होगी कैरी, कितना आ गया नाइन्टी वन आएगा। एक बार दोबारा चेक कर लेते हैं, ये इसको मैं पूरा टेन कंसीडर कर रही हूँ। Nine plus ten nineteen, nineteen plus eight nineteen, plus eight plus nine, हाँ जी ये हो गया आपके पास में फोर कैरी था बेटा, कितना आ गया नाइन हंड्रेड एंड नाइनटीन आ गया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एवरेज फाइंड आउट करनी है, दैट मीन्स कि टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स से डिवाइड करोगे, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं टेन, तो एवरेज कितना आ जाएगा आपके पास में, तो एवरेज विल बी ninety one point nine. Clear है? एक बार दोबारा चेक कर लो, दोनों में से ए और बी में से कौन सा आएगा, यही आएगा मेरे अकॉर्डिंग तो, ठीक है। टोटलिंग ही करनी है बेटा, कुछ भी नहीं है, सबका टोटल करो, टोटल करके टेन से डिवाइड कर दो, that will be your answer. Okay, एक पॉइंट और ध्यान रखना है कि जो अपने पास में वैल्यूज आते हैं ना उसको साइड बाय साइड अपना जब भी जहाँ पे भी आप कैलकुलेशन कर रहे हो, रफ वर्क कर रहे हो, तो वहाँ पे साफ सुथरा रफ वर्क करो, सो that कि वही क्वेश्चन फर्दर जो वैल्यूज आ रही है वो कई बार यूज हो जाती है। ओके, जैसे कि यहीं पे ही है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कह रहे कि the marks obtained by S five, S five is how much percent more than the average marks of the students. Average marks, अब एवरेज हम लास्ट लास्ट क्वेश्चन के अंदर फाइंड आउट कर चुके हैं और एस फाइव के हम यहाँ से उठा लेंगे, तो एस फाइव ये है कितना नाइन्टी नाइन आ गया, एस फाइव कितना है नाइन्टी नाइन, और एवरेज कितनी आई थी अभी देखो लास्ट क्वेश्चन के अंदर हमने किया है, कितना है आपके पास में एवरेज ninety one point nine, ninety one point nine आया, तो ये वैल्यू यूज हो जाएगी नाइन्टी वन पॉइंट नाइन, तो ये हो गया आपके पास में नाइन्टी वन पॉइंट नाइन। अब हमें फाइंड आउट क्या करना है, कह रहा है कि हाउ मच परसेंट मोर, कितना ज्यादा है, तो कितना ज्यादा है इसमें से इसको माइनस कर देंगे, माइनस करोगे तो वैल्यू कितनी आ गई, हाँ जी देखो डायरेक्ट नहीं माइनस करना है, यहाँ पे पॉइंट की वैल्यू ये विदाउट पॉइंट है तो उसके आगे हम पॉइंट लगा लेंगे, तो कितना आ गया आपके पास में, ये हो गया बेटा वन, एट से वन गया आपके पास में बच गया सेवन, तो कितना बच गया सेवन पॉइंट वन, कितना आ गया हमारे पास सेवन पॉइंट वन आ गया। अब देखो ये सेवन पॉइंट वन आ गया, अब हमें फाइंड आउट करना परसेंटेज के अंदर, अगर होता कितना मोर है तो सिर्फ हम सेवन पॉइंट वन करके आंसर कर देते, ओके, बट परसेंटेज में जब पूछा जाए तो परसेंटेज के अंदर कैसे कैलकुलेट करते हैं, परसेंटेज में किस कैसे कैलकुलेट करते हैं, जितना भी आपका ज्यादा है इतना ज्यादा है, ठीक है। अब देखो किसके साथ कंपेयर करोगे, किससे ज्यादा है, कम वाली वैल्यू से ही ज्यादा होगा ना, तो कम वाली वैल्यू यहाँ पे कौन सी है, ये है नाइन्टी वन पॉइंट नाइन इंटू हंड्रेड, ठीक है, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल आउट हो गया। अब यहाँ पे अगर हम अप्रोक्सीमेट वैल्यू देखें, ये आ गया, ठीक है। अब देखो कितनी वैल्यू आएगी, अगर हम अप्रोक्सीमेट देखें तो ये हमारा नाइन हंड्रेड के अराउंड, इसको कंसिडर करके चलो आप नाइन हंड्रेड के अराउंड कंसिडर करके चलो, तो देखो नौ सात तिरेठ, नौ आठे बहत्तर, नौ आठे बहत्तर ज़्यादा हो गया, सेवेंटी टू हंड्रेड ज़्यादा हो गया ना, दैट मीन्स कि सेवन पॉइंट कुछ वैल्यू आएगी, सेवन पॉइंट कुछ वैल्यू आएगी अप्रोक्सीमेटली, सेवन पॉइंट कुछ आएगा, ठीक है। अगर आपके पास में टाइम है एग्जाम के अंदर तो पूरा करके देख लो, अदरवाइज यहाँ पे ऑप्शन में देखो सेवन पॉइंट के अराउंड सिर्फ एक ही वैल्यू आ रही है बेटा, सेवन पॉइंट के अराउंड सिर्फ एक ही वैल्यू आ रही है, कितने आ जाएगा, सेवन पॉइंट सेवन थ्री आ जाएगा। आ, क्या हो गया, क्या आ गया बेटा, सेवन पॉइंट सेवन थ्री। क्लियर? हाँ जी बताओ, कोई इसके अंदर डाउट आ रहा हो? डन। नेक्स्ट देखिए, अगर समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में सभी। अगर आप लोगों को समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज को सभी ने ज्वाइन करना है, सभी ने ज्वाइन करना है, ओके। और जो स्टूडेंट अभी तक जिन्होंने अपने आप को रजिस्टर नहीं किया है, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे। न्यू चैनल है बेटा, सभी ने सब्सक्राइब करना है, ठीक है। अब हम आप लोगों के लिए एक एक क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स में ढूंढ ढूंढ के लेके आ रहे हैं कि हाँ जी बच्चों को ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम कराएं, सो that कि आपको लोगों के लिए हेल्पफुल रहे। तो आपके भी थोड़ी सी मॉरल ड्यूटी बनती है कि हाँ जी सभी लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज को ज्वाइन करना है सभी ने। अगला देखिए, हाँ जी नेक्स्ट है फिफ्थ अगस्त की शिफ्ट के अंदर के क्वेश्चन आ गए। अभी जो हमने क्वेश्चंस किए थे वो थे सेकंड अगस्त की थर्ड शिफ्ट के अंदर भी Bar Graph आया था, इसके अलावा फिफ्थ अगस्त की जो सेकंड शिफ्ट थी उसके अंदर भी Bar Graph था। देखो क्या Bar Graph है, कह रहे कि the bar graph given below represent maximum temperature in degree Celsius. ये क्या शो कर रहा है, टेम्परेचर शो कर रहा है of a city for ten different days spread over several months. Okay, अब देखो क्या है, D one, D two, D three, ये सारे के सारे टेन डेज हैं और ये सभी का टेम्परेचर है। अब ये है thirty eight point three, that means what, thirty eight point three degree centigrade. Okay okay, अब देखो यहाँ पे क्या है, what is the difference in degree Celsius between highest and lowest recorded maximum temperature from the data given in ten days. Highest and lowest. अब देखो अगर मैं हाईएस्ट की बात करूं तो हाईएस्ट हमारे पास में वैल्यू कितनी आ रही है, जिसका ग्राफ सबसे ऊंचा, ठीक है, सब जिसका बार सबसे ऊंचा वो हाईएस्ट है। अब अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारे पास में ये दो वैल्यूज आ रही है बेटा, ये फोर्टीन, ये फोर्टीन, तो हाईएस्ट कौन सी होगी, ये होगी, तो हाईएस्ट हो गया हमारे पास फोर्टी पॉइंट थ्री। इसी तरह से लोवेस्ट अगर हम चेक करें तो लोवेस्ट मतलब जो सबसे कम, तो लोवेस्ट कितना हो गया, कितना है ट्वेल्व पॉइंट टू, कितना आ गया ट्वेल्व पॉइंट टू। क्या फाइंड आउट करना है, डिफरेंस फाइंड आउट करना है। डिफरेंस कितना आ जाएगा, ये हो गया one eight and two, twenty eight point one. So answer कितना आ गया, twenty one point one, twenty eight point one.
हाँ जी बताओ, कोई इसमें डाउट? सिंपल था, सिंपल था, सिंपल क्वेश्चन आते, बस ये पता होना चाहिए कि डाटा कैसे पिक करना है। सिंपल क्वेश्चन आते हैं mts के अंदर, बट ये पता होना चाहिए कि डाटा पिक कैसे करना है हमने। ओके, नेक्स्ट देखो क्या, the temperature on D five is how much percent more than temperature on D three. D five का टेम्परेचर डी थ्री से कितना ज्यादा है? तो डी फाइव अगर मैं देखूं तो डी फाइव का टेम्परेचर कितना आ रहा है बेटा? यार दिस इज थर्टी फाइव, कितना आ रहा है? थर्टी फाइव आ रहा है। उसके बाद में डी थ्री देखते हैं, डी थ्री का हम टेम्परेचर देखें तो कितना आ रहा है? थर्टी आ रहा है। कह रहा कितना ज्यादा, कितना ज्यादा? फाइव ज्यादा। कितना आ गया? फाइव। बट किस में कैलकुलेट करना है? परसेंटेज में। ज्यादा दैट मीन्स कि किससे कंपेयर करेंगे? इसके साथ में, डिवाइडेड बाई थर्टी इंटू हंड्रेड। कितनी वैल्यू आ गई? Sixteen is to two by three percent. और अगर हम ऑप्शन देखें तो पॉइंट में है बेटा, कोई बात नहीं, sixteen point six seven percent आ जाए। ओके, तो आंसर आ गया हमारे पास सिक्सटीन पॉइंट सिक्सटीन। बताओ कोई डाउट इसमें, कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा? अगर डाउट आता है कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे, कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे सभी। ओके, और भी अगर आप लोगों की कोई भी क्यूरी है या आप कुछ भी सजेस्ट करना चाहते हो तो उस केस के अंदर भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे। ओके, नेक्स्ट देखिए, कह रहा what is the average maximum temperature of the cities per day on given ten days. Average find out करनी है। तो एवरेज अभी मैंने लास्ट में भी बताया आपको कि एवरेज कैसे करते हैं फाइंड आउट। सभी का टोटल कर लेंगे, total divided by number of days, ठीक है। सभी का टोटल कर लोगे, टोटल कर लो इसका सभी का बेटा, सभी का टोटल करना है, करिए जल्दी से करेंगे सभी। लास्ट में तो ये सिक्स नाइन्टी सिक्स तो सभी में ही आ रहा है ना, नाइन्टी सिक्स तो सभी में ही आ रहा है। चलो फिर भी देख लेते हैं, क्योंकि दो दो चार, चार और दो, चार और तीन सात, सात और दो नौ, नौ और चार तेरह, तेरह और पाँच तेरह पॉइंट। यहाँ पे ध्यान रखना, देखो जो इस पॉइंट है ना यहाँ पे जैसे थर्टी फाइव है तो फाइव मत ले लेना, क्योंकि जो पॉइंट के बाद वाले हम कैलकुलेट कर रहे हैं तो पॉइंट के बाद वाले ही लेने, ठीक है। दोबारा से करते हैं, बात करने में भी मेरा भी निकल गया, क्या है टू, ये हो गया आपके पास दो दो चार, चार और तीन सात, सात और दो नौ, नौ और चार तेरह, तेरह और सात बीस, बीस और छः छब्बीस, दो कैरी आ गया बेटा। अब यहाँ से जब दूसरे वाले डेसिमल ले रहे हो तो यहाँ से इस फाइव को साथ में लेना है, ठीक है। तो कितना आ जाएगा ये आपके पास में, कितना आ गया, 339.6 आ गया, 339.6 आ गया। क्या आ गया, ये टोटल आया आपके पास में, ठीक है। अब जब टोटल आपके पास में ये वैल्यू आई है तो उस केस में आपको जब एवरेज फाइंड आउट करने तो एवरेज में क्या करोगे, 10 से डिवाइड करोगे, इसको 10 से डिवाइड करेंगे, ठीक है, 33.96 आ जाएगा, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा 33.96। क्लियर है? बताओ कोई इसके अंदर डाउट? कुछ नहीं करना बेटा, टोटली करना है, प्लस करना है और डायरेक्टली प्लस करने की कोशिश करनी है सभी ने। और जो मैं यहाँ पे पॉइंट बता रही हूँ वो ध्यान रखने वाला है, एक जैसे 35 है तो अगर 37.4 है तो इसको इसके साथ में जीरो कंसीडर करके चलना है, ठीक है। पॉइंट के बाद में जिस भी नंबर के अंदर पॉइंट के बाद में अगर कोई डिजिट गिवन नहीं है तो पॉइंट के बाद जीरो लगा लिया करो, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, हाँ जी, नेक्स्ट है आपके पास में फिफ्थ अगस्त की शिफ्ट थ्री का क्वेश्चन है बेटा, शिफ्ट थ्री का क्वेश्चन है। क्लियर? क्या है? The bar graph given below represent the number of female employees working in two factories in six different days of the week. अब देखो जो पिछले Bar Graph आए तो उसके अंदर एक एक बार ही था, है ना। देखो यहाँ पे देखो एक बार है, सिंगल सिंगल बार है, एक पर्टिकुलर डे के लिए या एक पर्टिकुलर स्टूडेंट के लिए एक ही बार था, ठीक है। अब यहाँ पे आपके पास में दो बार गिवन है बेटा और दोनों का कलर चेंज है। यहाँ पे देखो D one, D two, D three, D four, D five, D six, six days का डाटा गिवन है, सिक्स डेज का डाटा गिवन है और यहाँ पे दो दो बार आ रहे हैं। अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो ब्लू वाली लाइन है ना वो फीमेल को रिप्रेजेंट कर रही है किसकी, फैक्ट्री वन की, ठीक है। और जो रेड वाली है वो फैक्ट्री टू की फीमेल्स को रिप्रेजेंट कर रही है। किसको रिप्रेजेंट कर रही है? This is factory one, this is factory two, okay. तो जब भी आपके क्वेश्चन के अंदर फैक्ट्री वन की बात हो रही है तो ब्लू वाला जो बार है उसका डाटा आप लोगे, ठीक है। और जब आपके पास में फैक्ट्री टू की बात हो रही है तो जो रेड वाली बार है ना उसका डाटा लोगे, ओके। तो आप क्वेश्चन पे आते हैं, क्या कह रहा है, what is the ratio of the average number of females working in factory two per day during D one, D two, D three. क्या है, फैक्ट्री टू की एवरेज लेनी है मुझे किसकी, D one, D two and D three. Two average number of females working in factory F one. F one का किस किस का डाटा लेना है हमने, देखो D four, D five and D six, ये आपके पास गिवन। ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब ये मैंने पहले क्यों लिखा कि यहाँ पे आपको कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि फैक्ट्री वन है तो उसके अंदर कौन कौन सा मैं लूँ, ठीक है, और फैक्ट्री टू के अंदर हमने कौन कौन सा डाटा लेना है, ओके। तो अब यहाँ पे देखो, अगर हम देखते हैं बेटा फैक्ट्री वन की अगर मैं बात करूं तो फैक्ट्री हाँ, पहले वाले में फैक्ट्री टू, फैक्ट्री टू के अंदर डी वन, डी टू और डी थ्री लेना है। फैक्ट्री टू के अंदर डी वन कितना है 280, ठीक है, और एक सेकेंड, फैक्ट्री टू है पहले, फैक्ट्री टू है बेटा, फैक्ट्री टू मतलब रेड वाला डाटा लेना है आपको, रेड वाला लेंगे तो दैट मीन्स कि ये कितना हो गया 186 प्लस कितना हो गया 212 प्लस 224। ओके, तो ये डाटा आ गया आपके पास में, ये हो गया हमारे पास में छः और छः बारह, दो तीन, तीन और आठ ग्यारह और एक कैरी थी बारह, दो दो चार और छः, छः सौ बाईस आ गया। कितना आ गया छः सौ बाईस। और हमें लेना एवरेज, एवरेज दैट मीन्स कि डिवाइडेड बाई थ्री करेंगे, ये आ गया आपके पास में, क्लियर। अब दूसरा देखते हैं, दूसरा इसका factory one, factory one means blue वाला, और किसका लेना आपको डी फोर, डी फाइव और D six. D four, D four का आपके पास में फैक्ट्री वन, दैट मीन्स कितना लेंगे बेटा थ्री ट्वेंटी एट प्लस ये कितना हो गया थ्री थर्टी सिक्स और ये हो गया आपके पास फोर फोर्टी फोर। ओके, इसका टोटल करेंगे, ये हो गया छः और चार दस और आठ अट्ठारह। एवरेज अगर हम निकालें तो एवरेज कितनी आ जाएगी डिवाइडेड बाई थ्री। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, रेशियो फाइंड आउट करना है। रेशियो किस किस की, दोनों की, तो दोनों की रेशियो पहले का क्या आ गया छः सौ बाईस बटा तीन आया, कितना आ गया छः सौ बाईस बटे तीन, और दूसरा है ग्यारह सौ आठ बटा तीन। जब भी रेशियो निकालते हैं तो उस केस के अंदर, जब भी आप रेशियो लेते हो तो उस केस के अंदर बेटा क्या होता है, ये आपका कैंसिल आउट हो जाती है, जो जो वैल्यूज कैंसिल आउट होती है उसको कैंसिल आउट कर देते हैं। थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, ये टू से कैंसिल आउट हो गया, थ्री वन वन, ठीक है, थ्री वन वन। और अगर हम इसको देखते हैं तो ये कितना आ जाएगा, दो पंजे दस, दो पंजे दस और चार, कितना आ गया तीन सौ ग्यारह रेशियो पाँच सौ चौवंजा। ये कौन सी ऑप्शन है, बी है। हाँ जी बताइए, क्लियर, कोई इसके अंदर डाउट? देखो बेटा जब भी रेशियो निकालते हैं तो रेशियो का मतलब क्या होता है कि जो ओरिजिनल मेरे पास में वैल्यू आ रही है दोनों को आमने सामने रख देते हैं, जो जो वैल्यूज कैंसिल आउट होती है उसको कैंसिल आउट कर लो, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर के साथ, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर के साथ कैंसिल कर सकते हो, ठीक है। जब भी रेशियो में ले रहे हैं ना हम, तो इसको इसके साथ कैंसिल आउट कर सकते हैं, इसको इसके साथ कैंसिल आउट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे फर्दर ये कैंसिल आउट हो नहीं रहा, अगर होता तो हम आगे भी इसको कैंसिल आउट कर देते, रेशियो है ये, कंफ्यूज नहीं होना, ये रेशियो है।
ओके, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, what is the difference in the average number of female working per day in factory F1 and average number of female working per day in factory F2। दोनों की आपको रेशियो फाइंड आउट करनी है। रेशियो तो नहीं, रेशियो नहीं फाइंड आउट करनी, एवरेज फाइंड आउट करनी है। एवरेज फाइंड आउट करनी है और एवरेज फाइंड आउट करके दोनों का डिफरेंस निकालना है, किसका, फैक्ट्री वन और फैक्ट्री टू का। ठीक है, तो फैक्ट्री वन का अगर हम देखें, फैक्ट्री वन तो इनका सबका टोटल करो, दो सौ अस्सी, दो सौ बासठ, तीन सौ चौदह, तीन सौ अट्ठाईस, तीन सौ छत्तीस, चार सौ चवालीस। जल्दी से टोटल करेंगे सभी। हाँ जी, जल्दी से टोटल करो सभी। कितना आ गया ये, छः और चार दस, दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह और चार बाईस, बाईस और दो चौबीस और दो कैरी, दस दस और तीन तेरह, तेरह और चार सतारह, सतारह और दो, ये आ गया। ठीक है, अब कितने हैं, सिक्स डेज हैं, तो एवरेज के लिए क्या करोगे, डिवाइडेड बाई सिक्स करेंगे। अभी डिवाइड करने की जरूरत नहीं है क्योंकि डिफरेंस फाइंड आउट करना है तो लास्ट में डिवाइड कर देना। अगर हम फैक्ट्री टू की बात करें तो फैक्ट्री टू का टोटल करो, फैक्ट्री टू that means की कौन सी वैल्यू है, ये वाली है। करो बेटा इसका टोटल, इसका जब आप टोटल करोगे तो वैल्यू कितनी आ गई, दो और पाँच सात और दो नौ, तेरह और आठ इक्कीस, ये हो गया आपके पास में आठ सात पंद्रह, पंद्रह और तीन अट्ठारह और दो बीस, इक्कीस और आठ कितना आ गया, डिवाइडेड बाई सिक्स। अब हमें क्या करना है, दोनों का डिफरेंस फाइंड आउट करना है। डिफरेंस फाइंड आउट करना है तो यहाँ पे आप देखो कि दोनों के अंदर सिक्स तो कॉमन ही है, तो सिक्स तो बाहर ही आ गया अपना। दोनों का डिफरेंस निकालेंगे तो ये कितना हो गया आपके पास, three five and five divided by six. Value कितनी आ जाएगी, ये हो जाएगा नौ छिके चौवन, इसके अराउंड वैल्यू आ जाएगी आपकी ninety two point one six six. अब आपको ये जो पॉइंट में वैल्यू है तो पॉइंट के बाद में दो वैल्यूज आ रही हैं तो ये हो जाएगा 92 पॉइंट। अगर इसको हम अप्रोक्सीमेट करेंगे, राउंड ऑफ करते हैं तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन सेवन आ जाएगी। तो क्या आ गया, 92.17। क्लियर। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है on which day the number of female worker in factory F one and F two taken together is second highest. कह रहा है सेकंड हाईएस्ट किसके अंदर है, और साथ में क्या कह रहा है देखो, On which day number of female worker F1 and F2 taken together, मतलब कि इन दोनों का सम निकाल के बताओ कि सबसे ज्यादा किसकी है और हाईएस्ट किसकी है। अब यहाँ पे सेकंड हाईएस्ट आपको फाइंड आउट करनी है, सेकंड हाईएस्ट आपको फाइंड आउट करनी है। तो देखो छह दिन है, छह के छह को आपको देखने की जरूरत नहीं है, छह के छह को देखने की जरूरत नहीं है। वैसे तो आपको यहीं से ही आइडिया हो जाएगा। देखो अगर हम यहाँ पे देखें तो बेटा ये सबसे ज्यादा जा रहा है, ये सबसे ज्यादा जा रहा है, देखो तो फर्स्ट पे तो यही आएगा डी सिक्स, बट आपको डी सिक्स नहीं दे, फर्स्ट पे नहीं देखना, आपने सेकंड हाईएस्ट देखना है। अब अगर हम देखें तो औरों का डाटा देखो, अगर हम इसको कंपेयर करें तो ब्लू लाइन तो यही सबसे, इसके बाद में यही सबसे ज़्यादा बड़ी जा रही है 336, और रेड वाली भी देखें तो रेड वाली भी ये वाली सबसे ज़्यादा जा रही है, तो सेकंड हाईएस्ट कौन सा हो जाएगा, डी फाइव हो जाएगा। सारा एक एक को टोटल करने की जरूरत नहीं है। जब हमें यहाँ पे दिख रहा है कि हाँ जी पहले ही थोड़े थोड़े हैं तो टाइम क्यों वेस्ट करना है सभी को टोटल करने में। जिसकी बार आपको लंबी दिखाई दे रही है पहले उनको ही कंपेयर करके देख लो। तो इन दोनों की बारें लंबी दिखाई दे रही थी, आप यहाँ से कंपेयर कर सकते हो। ओके हाँ जी, नेक्स्ट देखिए सिक्स अगस्त के अंदर जो डीआई आई थी, सिक्स अगस्त के अंदर जो Bar Graph आया हुआ था उसको डिस्कस करते हैं। क्या रहा the bar graph given below represent the number of car parked on ten different days in the parking area. Ten different days के अंदर जो जो भी कार पार्क हुई हैं उनका डाटा यहाँ पे गिवन है आपके पास में। ये देखिए D one, D two, D three, सारा पूरा टेन डेज का डाटा है, ये आपके पास बार के फॉर्म में गिवन है। ओके, अब देखो क्या है, what is the difference in the number of cars parked in D three and D eight. D three और डी एट का डिफरेंस फाइंड आउट करना है। D three two eighty one, D eight three twenty two, difference find out करना है, दैट मीन्स कि माइनस करना है दोनों को, थ्री ट्वेंटी टू माइनस two eighty one कितना आ गया आपके पास बेटा, फोर्टी वन आ गया। बताओ कोई भी डाउट आ रहा हो, कोई भी डाउट आ रहा हो, समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। अगर कुछ समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे। नेक्स्ट देखिए, what is the total number of car parked on all ten days in the parking areas. Ten days का पार्किंग एरिया के अंदर आपको फाइंड आउट करना है, कुछ नहीं है, टोटल करना है, टोटल कर दोगे सभी को ऐड कर लो, ऐड करो सभी को, सारी वैल्यूज को ऐड करो जल्दी से, ऐड करोगे आपके पास आंसर आ जाएगा। ऐड करिए जल्दी से, छः और छः बारह, बारह और दो चौदह, चौदह और आठ बाईस, बाईस और चार छब्बीस और दो अट्ठाईस, अट्ठाईस और नौ, अट्ठाईस और नौ सैंतीस, अठतीस, अठतीस और चार, अठतीस और चार हो गया बेटा बयालीस, चार कैरी आ गया आपके पास, पाँच और चार नौ और नौ तो ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, चौदह और आठ बाईस, बाईस और छः अट्ठाईस, अट्ठाईस और आठ छत्तीस, तीन कैरी आ गया, ठीक है। बाट, बाट वाली वैल्यू दो ही तीन ही है, और करते चलो और चेक कर लेते, तीन और तीन छः, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, तीन पाँच पंद्रह, तीन छः अट्ठारह, तीन सात इक्कीस, इक्कीस और दो तेईस और दो पच्चीस और दो सत्ताईस और तीन कैरी बेटा, कितना आ गया थ्री जीरो सिक्स टू। टोटल ही करना था, कुछ भी नहीं है इसके अंदर, सिर्फ टोटल करना, कर लेंगे, कोई इसके अंदर डाउट? जब भी उसने देखो यहाँ पे क्या कहा, what is the total number of car parks on all the days, सारे के सारे दिनों के अंदर टोटल कितनी कार पार्क हुई, टोटलिंग ही कर रही है, ओके। हाँ जी, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है the number of car parked in D ten, D ten ये है is how much percent more than the number of car parked on D one, D one से कितनी ज्यादा है, तो देखो डी टेन के अंदर कितनी है थ्री फिफ्टी सिक्स, डी वन के अंदर कितनी है टू फोर्टी टू, कितनी ज्यादा है, डिफरेंस फाइंड आउट करेंगे, डिफरेंस फाइंड आउट करेंगे तो डिफरेंस कितना आ गया, ये हो गया four one and one, one hundred and forty, ठीक है। अब आपको फाइंड आउट यहाँ पे क्या करना है, क्या फाइंड आउट करना है, परसेंटेज, कितना परसेंटेज ज्यादा है, तो परसेंटेज के अंदर कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ गया one fourteen divided by two forty two into hundred, calculate कर लो। ये अगर हम करते हैं दो से दो पाँच दस, दो सते चौदह, fifty seven hundred divided by one twenty one. देखो बेटा, अगर हमने नियर बाई वैल्यू लेनी है ना तो नियर बाई वैल्यू के अंदर देखो इसको एक सौ बीस कंसीडर करके चलो, इसको ऐसे कंसीडर कर लेते हैं जैसे एक सौ बीस है, ठीक है। तो बारह से देखो, बारह चौके अड़तालीस, बारह पाँच साठ, पाँच तो ज़्यादा हो गया, बारह पाँच साठ तो ज़्यादा हो गया, बारह चौके अड़तालीस दैट मीन्स कि फोर पे जाएगा, ठीक है, नाइन बच गया। और उसके बाद में बारह सात चौरासी, बारह आठ छियानवे ज़्यादा आ गया, फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन पॉइंट कुछ आ जाएगा, तो वैल्यू आ गई आपके पास forty seven point one one. Okay, कितना आ जाएगा? ये जो मोर लेस है इसमें ध्यान रखो कि जैसे जब भी मोर आता है ना तो उसके अंदर डिफरेंस निकालो, मोर में लेस वाली वैल्यू नीचे आएगी यहाँ पे, ठीक है। अगर लेस है, अगर कहते हैं ना कितना लेस है, अगर कोई वैल्यू कम है तो यहाँ पे मोर वाली आएगी, मोर है तो लेस वाली आएगी, लेस है तो मोर वाली आएगी। क्लियर? बताओ कोई डाउट? सो स्टूडेंट्स, आज के क्लास के अंदर हमने डिस्कस किया Bar Graph पे जो क्वेश्चंस आए हुए थे mts के अंदर। अब ये एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज के अंडर चल रहा है, तो जिसने भी इसको ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, सभी ने इसको ज्वाइन करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा हेल्प, आई एम श्योर कि बहुत ज़्यादा ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगी। एक एक क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से ढूंढ के लेके आ रहे हैं हम टॉपिक वाइज, कि वो पर्टिकुलर टॉपिक आपका प्रिपेयर हो जाएगी, इस पर्टिकुलर टॉपिक में से कैसे क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आ रहे हैं। ओके, सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर।